Hello friends and welcome back to Chikis Biology, another video tutorial. In this video tutorial, I am going to discuss about Biotechnology courses in University of Hyderabad. आज हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन से हमारे Biotechnology के courses University of Hyderabad में चलते हैं, कौन-कौन से courses आप लोग वहाँ से कर सकते हैं. University of Hyderabad जो है, ये इंडिया की एक reputated university है और इस पे एक detail video Chikis Biology चैनल पर पहले से भी available है, आप लोग उस video को भी देख सकते हैं. उस video में हमने जो M-TAC के courses हैं, उनके बारे में discuss किया है, ठीक है, purely हम लोगोंने M-TAC courses के बारे में discuss किया है, सभी courses के बारे में हमने अपनी उस video में discuss नहीं किया है, तो अगर आप लोगों को खाली M-TAC के बारे में ही information लेनी है, या M-TAC में ही आप लोगों को कैसे वहाँ पर admission लेना है, यह आप लोगों को जानकारी correct करनी है, तो आप लोग उस video को देख सकते हैं, वो video जिसे मैंने बता है, Chikis Biology चैनल पर पहले से available है, तो friends, आर हम लोग बात करेंगे, अपने Biotechnology के सभी courses के बारे में, जो आप लोग University of Hyderabad से कर सकते हैं, तो friends, यहां का जो Department of Biotechnology and Bioinformatics है, यह आप लोगों को offer करता है, M.S.C. Biotechnology course और M.S.C. Biotechnology course आप लोग यहां से कर सकते हैं, अगर आप लोगों ने अपना B.S.C. Biotechnology course किया है, या आप लोगों ने अपना B.S.C. Life Sciences course किया है, या आप लोगों ने अपना B.S.C. Biotechnology और M.S.C. Biotechnology course कर सकते हैं, तो M.S.C. Biotechnology course अगर आप लोगों को यहां से करना है, तो इसके लिए आप लोगों को first, जैसे मैंने बताया कि आप लोगों का जो graduation है वो पूरा होना चाहिए आप लोगों की बीस्टी डिग्री पूरी होनी चाहिए complete होनी ठीक है और उसके साथ मैं आप लोगों को यहां यह अपना फुद का एक entrance exam कराती है युनिवर्स्टी वो entrance exam आप लोगों को qualify करना होगा देन उसके बाद आप लोग यहां से अपना MSC Biotechnology course कर सकते हैं तो यह बात होगी MSC Biotechnology course की अब में लोग बात करते हैं Mtech course की ठीक है Mtech जो आप लोग यहां से कर सकते हैं वो Bioinformatics में कर सकते हैं और Mtech Bioinformatics में सकते हैं तो आप लोग यहां से कैसे कर सकते हैं जैसे मैंने बताया कि इस पर चिकिस Biology पर पहले से एक वीडियो एवलेबल है यहां पर admission हो जाएगा यहां अपना फुद का फुदीक का इन्टरेंस एक्साम कराती है university फस्ट यह अपने उन students को पर रिफ्रेंस देती है इस course में जिनौने जो लोग इसी उनिविस्टी का इंटरेंस एक्साम देने के बाद यहां से M-Tech course करते हैं और जो सीटे बाद में बची रहती है या जो सीटे वहाँ पर रिमेनिंग में रहती है उन सीट पर जो है जो GATE qualified students होते हैं ठीक है GATE by technology exam अगर उन्होंने qualify किया है GATE life sciences exam उन्होंने qualify किया है तो उनको फ्रदर फिर यहाँ पर chance दिया जाता है M-Tech Bio-Proventics course में admission लेने के लिए ठीक है तो fancy यह बात हो गई M-Tech course की और through gate आप लोग यहाँ पर admission ले सकते हैं अब लोग बात करते हैं PhD Bio-Technology ठीक आप लोग यहाँ से PhD Bio-Technology course भी कर सकते हैं और यहाँ पर जो Bio-Technology में PhD होती है आप लोग बात करते हैं ठीक है जो हमारे biological domain के different topics होते हैं cancer जैसे diabetes और अधर भी हमारे जैसे environmental के कुछ हमारे degradation के कुछ topics होते हैं Bio-Technology के अंडर में जितने भी सब topics आते हैं उनसे भी सब topics पर आप लोग यहाँ से PhD फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं बड़ उसके लिए first of all आप लोगों का जो CSIR NET exam है जो आप लोगों का DBT JRP exam है या ICMR exam है ठीक है या आप लोगों का ICAR exam है इन्हें से कोई भी एक exam आप लोगों का first of all वहाँ पर qualify होना जरूरी है आप लोगों के पास में कोई भी एक national level की fellowship होना बहुत जरूरी है उसी fellowship के साथ में आप लोग यहाँ पर apply कर सकते हैं और then यहाँ से अपना PhD course फर्दर आप लोग प्रोसीड कर सकते हैं और आप लोगों को यहाँ पर 30,000 से अबब ही आप लोगों को fellowship मिलेगी अगर आप लो जो नियू एक तरह से analytical approaches हमारी होती है वो आप लोग यहाँ से सीख सकते हैं और उन सभी में आप लोग यहाँ पर बहुत अच्छा कर लेंगे अगर आप लोग यहाँ से PhD course अपना फर्दर प्रोसीड करते हैं तो उसके लिए फर्स्ट आप लोगों के पास में कोई भी एक आप लोग यहाँ से MSC plus PhD course integrated आप लोग यहाँ से कर सकते हैं उसके लिए भी आप लोगों को इसी उनिवस्टी का जो entrance exam है MSC plus PhD integrated के लिए वो आप लोगों को first of all crack करना पड़ेगा then उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे integrated course में admission मिल जाएगा so friends यह कुछ courses थे जो मैंने आप लोगों के साथ में discuss किये और आप लोग अगर इन courses में से किसी भी एक course में इंट्रेस्टीड है तो आप लोग यहाँ पे further admission ले सकते हैं और अगर आप लोगों ने अपना BTEC in Biotechnology course किया है अगर आप लोगों ने अपना BTEC in Biochemical Engineering course किया है आप ल technology and Bioinformatics department वो बहुत ही अच्छा है और यह इंडिया की एक रेपोटेटिड युनिवस्टी है और आप लोग इसके बारे में और भी जादा जानकारी को collect कर सकते हैं आप लोग फरदर Google पर सर्च कर सकते हैं इस युनिवस्टी के रिगार्डिंग तो आप लोगों को जो information है उ उसका आप लोगों को आपके फ्यूचर में फाइदा मिलेगा उसका आप लोगों को benefit मिलेगा और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं फ्यूचर में आप लोगों को ऐसी वीडियो प्रोवाइड करता रहूं ऐसे ही आप लोगों को अवेर करता रहूं ऐसे ही आप लोगों को subscribe करना नहीं होने और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो first of all आप लोग चैनल को subscribe जरूर कर ली चुकि नेक्स्ट वीडियो हम लोग जो चिकीज biology चैनल पर upload करेंगे उस वीडियो का नोइ certification आप लोगो को पहुध जाएगा अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इम्ने हो चैनल के subscribe बु की सब्सक्राइब बटन के बगल में जो हमा़ा side में जो हमारा bell icon का button होता है उसको भी आप लोगों को प्रैस करना है उसी से आप लोगों को नोटिफिकेशन जाएगा So thank you friends, thank you for watching